हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। आज की इस क्लास में हम एक लाइन को तीन या उससे अधिक भागों में डिवाइड करना सीखेंगे। मैंने पहले वीडियो बना के आपको समझाया था कि एक लाइन के तीन या चार या पांच भाग करने हों तो हम कैसे कर, कर सकते हैं। वो वीडियो शायद आपने देखा होगा, नहीं देखा तो उसे आप अवश्य देख लें प्लीज़। आज मैं आपको एक अलग मेथड बताऊंगा जिससे आप एक लाइन को तीन या चार या पाँच या उससे अधिक भागों में बांट सकते हैं। तो ये दोनों मेथड आपको आने चाहिए और दोनों मेथड आपको दोनों मेथड्स के आपको प्रैक्टिस भी करनी चाहिए। तो हमारे पास एक line segment है ए बी, इसको मान लीजिए हम पांच भागों में बांटते हैं। तो हम क्या करेंगे कि पॉइंट ए से एक लाइन बनाएंगे किसी भी एक्यूट एंगल पर। मान लीजिए मैं इस पे एंगल बनाता हूँ 40 का। ये एंगल बनाते समय आपने ध्यान रखना है कि बिल्कुल सही से एंगल बने, नहीं तो उसमें जो है या 45 कर देते हैं। कोई भी एक्यूट एंगल बना सकते हैं आप, 45, 40, 50, 60। तो ये मैंने 45 का एंगल बनाया है। तो यहाँ पे एक line segment बना देते हैं ए एक्स। ये ए एक्स एक line segment बना, ये 45 का है। अब हम बी पर भी 45 का एक line segment बनाएंगे। इसको आप ऐसे भी करके बना सकते हैं जैसे आपको थोड़ा आसानी लगे इसे बनाने में। बिल्कुल ध्यान रखना है जो ये पॉइंट है बी क्रॉस पर आए। ये 45 का पॉइंट बी पर भी एंगल बना दिया। यहाँ पर हम एक line segment बना देते हैं बी वाई। ये बी वाई। अब हम क्या करेंगे, ये जो line segment है ए एक्स और बी वाई, यहाँ पर हमने चूंकि पांच parts करने हैं तो हम चार पॉइंट मार्क करेंगे एट इक्वल डिस्टेंसेस। हम ये स्केल से भी कर सकते हैं और कंपास से भी कर सकते हैं। अभी हम स्केल से करते हैं। चार पॉइंट मार्क करेंगे एट इक्वल डिस्टेंसेस। तो मैं दो सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे पॉइंट मार्क कर रहा हूं। ये पहला पॉइंट हो गया, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया, ये फोर्थ हो गया। इसको नंबर नंबरिंग भी कर देते हैं, वन टू थ्री फोर। ऐसे ही line segment बी वाई पर भी हम चार पॉइंट्स मार्क कर लेंगे सेम डिस्टेंस टू सेंटीमीटर जो मैंने लिया है, आप टू सेंटीमीटर ले सकते हैं, थ्री सेंटीमीटर ले सकते हैं, पर इक्वल डिस्टेंस पे होने चाहिए दोनों तरफ। एक, दो, तीन, चार, इनको भी मार्क कर लेते हैं। वन, ये टू, थ्री, फोर। अभी हम क्या करेंगे, इन पॉइंट्स को डॉटेड लाइन से ज्वाइन करेंगे। फोर को वन से करेंगे डॉटेड लाइन से ज्वाइन, थ्री और टू को करेंगे, दोनों का ध्यान रखना है आपने पॉइंट, ये एक्चुअली पैरेलल लाइंस बन जाएंगी अपने आप। अभी टू और थ्री को, फिर वन और फोर को। तो अभी ये जो line segment को ये डॉटेड लाइंस काट रही हैं यहाँ पे, ये सी डी ई एफ, तो ये इसके पांच इक्वल parts हो गए, one two three four five. हमने चार पॉइंट मार्क किए थे दोनों साइड पे, पांच इक्वल parts हो गए। तो इसको आप जो है वेरीफाई भी कर सकते हो। ये देखिए, ये पहला पार्ट है, इसके बराबर है, ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है और ये इसके बराबर है। थोड़ा सा आ रहा था डिफरेंस, अभी कर लेते हैं दोबारा से वेरीफाई। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो इसमें आपको काफ़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी ताकि ज़रा सा भी डिफरेंस ना आए, जो हमने parts बनाए हैं वो इक्वल होने चाहिए। तो ये चीज़ आप प्रैक्टिस से ही कर पाओगे। तो इस प्रकार हम दो मेथड हैं जिससे हम एक लाइन को तीन या उससे अधिक भागों में इक्वल parts में डिवाइड कर सकते हैं। यहाँ पर हमने क्या किया, पॉइंट ए से एक लाइन बनाया, वो उसी एंगल पर पॉइंट बी से भी एक line segment बनाया।
ये आपने ध्यान रखना है कि दोनों एंगल बराबर होने चाहिए। ये 45 मैंने बनाया था, यहाँ भी 45 होगा। उसके बाद में इक्वल parts पे हमने पॉइंट्स मार्क कर दिए, यहाँ पर चार, यहाँ पर भी चार। अगर इसके छः करने पड़ते तो हमको पाँच पॉइंट्स मार्क करने पड़ते, तीन करने होते तो दो पॉइंट्स मार्क करने पड़ते। और फिर उन पॉइंट्स को डॉटेड लाइन से ज्वाइन कर देंगे, जहाँ पर ये line segment इंटरसेक्ट होगी वहाँ पर ये डिवाइड हो जाएगी इनटू इक्वल parts. तो अगर आपको ये मेरी video अच्छी लगी है तो उसे आप लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you.